Welcome to SS defence academy friends. आज के इस वीडियो सेशंस में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं RRB NTPC का जो एग्ज़ाम 3 मार्च 2021 को कंडक्ट हुआ है first shift and second shift में। दोनों शिफ्ट में जितने भी जीके जीएस के क्वेश्चंस बने हैं, यानी फर्स्ट शिफ्ट के 40 जीके क्वेश्चंस और सेकंड शिफ्ट के 40 जीके क्वेश्चंस आज के इस वीडियो सेशंस में डिस्कस करने वाले हैं। जो कैंडिडेट एग्जाम देकर आए हैं वो अपना आंसर मैच कर लीजिए और जिनका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है वो यहाँ से एनालिसिस कीजिए कि किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। तो देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से मैंने नोट्स सभी का बना लिया हूँ दोनों शिफ्ट का। और मैं बता दूं ये जो नए कैंडिडेट हैं कि जिस दिन से RRB NTPC का एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ है उस दिन से मैं इसी तरह हैंड नोट्स के माध्यम से आपको एनालिसिस देता हूं, ताकि आने वाले जो ग्रुप डी के एग्ज़ाम है उसके लिए इंपॉर्टेंस रहे तथा RRB NTPC के बाकी शिफ्ट के एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंस रहे। तो आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से जुड़ के, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी ना करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस करते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कब हुई? इसका आंसर हो जाएगा 29 अक्टूबर 1919 को। सेकंड क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र शब्द किसने दिया? तो यह यूएस के प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्ड, सहारा मरुस्थल कहाँ पर है? तो ये उत्तरी अफ्रीका में है। फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया था, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये उत्तराखंड राज्य में है, चमोली जिला में। फाइव क्वेश्चन देखिए, उज्जैन में अगला कुंभ मेला कब आयोजित होगा? तो ये अगला होगा 2028 में शिप्रा नदी के किनारे। इसके पहले 2016 में हुआ था। आप सभी जानते हैं कि 12 वर्ष पर ये कुंभ का मेला लगता है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, सिजदा और पैबोस की प्रथा किसने शुरू की थी? तो ये ग्यासुद्दीन बलबन ने शुरू किया था। सिजदा का मतलब होता है साष्टांग प्रणाम और पैबोस का मतलब होता है राजा के जो पैरों को चूमना। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में, इसका आंसर हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन देखिए, मृगनयनी का महल कहाँ स्थित है? तो ये ग्वालियर में है स्थित। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, छेरही नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? तो ये हिमाचल प्रदेश में प्रचलित है। टेंथ क्वेश्चन देखिए, सार्क में कितने सदस्य राष्ट्र है? तो ये 8 सदस्य राष्ट्र है। 11th question देखिए, आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? तो ये कार्ल लिनियस को कहा जाता है आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक। 12th question देखिए, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो ये 9 दिसंबर 1946 को। 14 क्वेश्चन देखिए, चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो ये 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले के चौरा चौरी स्थान पे।
15 क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया? तो ये 27 दिसंबर 1911 कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। 16 क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सी महारत्न कंपनी नहीं है? तो देखिए ऑप्शन में MTNL था, ये महारत्न कंपनी नहीं है, जबकि गेल, ONGC ये सभी है। आप सभी जानते हैं कि 10 महारत्न कंपनियां हैं। 17 क्वेश्चन देखिए, कौन सा इनपुट डिवाइस है? देखिए ऑप्शन में माउस था, बिल्कुल सही हो जाएगा। 18 क्वेश्चन देखिए, अप्रैल 2019 में मीना कुमारी मैशनम ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता था? तो ये जीता था बॉक्सिंग वर्ल्ड कप में, जो जर्मनी में हुआ था। 19 क्वेश्चन देखिए, जलियांवाला बाग कांड के समय पंजाब के गवर्नर जनरल रहे माइकल ओडायर को लंदन में जाकर गोली मारकर हत्या किसने किया था? तो उधम सिंह ने 13 मार्च 1940 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Why I am a Hindu पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा शशि थरूर। 21 क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा एनिमल ऊतक नहीं है? तो देखिए ऑप्शन था मैरिस्टेमेटिक टिश्यू, उसके बाद था मस्कुलर टिश्यू और कनेक्टिव टिश्यू। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मैरिस्टेमेटिक टिश्यू, ये एनिमल ऊतक नहीं है। 22 देखिए, सिंधुकालीन स्थल सुरकोटड़ा किस राज्य में है? तो ये कच्छ गुजरात राज्य में है। 23 देखिए, वयस्क मानव हृदय का औसत भार कितना होता है? तो 300 ग्राम होता है। 24 देखिए, कंप्यूटर में कॉपी किए गए डाटा को पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो ये देखिए Ctrl+V होता है शॉर्टकट, ये पेस्ट करने का। 25 देखिए, स्वतंत्र भारत की प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये माउंटबेटन आंसर हो जाएगा। अगर भारतीय पूछता कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, तो ये आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। 25 क्वेश्चन देखिए, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा APJ Abdul Kalam को। 26 देखिए, इनमें से किसे अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है? तो देखिए ऑप्शन में अमर्त्य सेन था, बिल्कुल सही हो जाएगा। 1958 में इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। 27 क्वेश्चन देखिए, सिख धर्म के प्रथम गुरु कौन थे? तो ये गुरु नानक देव थे। इनका जन्म बार बार पूछता है, तो इसका आंसर हो जाएगा तलवंडी, जो पाकिस्तान में है। 15 अप्रैल 1469 को जन्म हुआ था। 28 देखिए, सफलतापूर्वक चंद्रमा की सतह पर पहुंचने वाला प्रथम यांत्रिक यान। तो देखिए इसमें दो कंडीशन बनता है, एक मानव रहित और एक मानव उसमें नहीं भेजा गया था, ऐसे ही अंतरिक्ष में भेज दिया गया था वहाँ पे।
अंतरिक्ष यान? तो देखिए ये जो जिसमें मानव नहीं था उसका नाम था लूना 2, और मानव सहित पूछा होगा तो वो अपोलो 11 हो जाएगा। 29 देखिए, झूठ का पता लगाने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? तो पॉलीग्राफ का उपयोग किया जाता है। 30 क्वेश्चन देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है, ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा मुंबई। बात करते हैं वर्तमान में गवर्नर कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा शक्तिकांत दास। स्थापना हुआ था 1 अप्रैल 1935 को।
31 क्वेश्चन देखिए, प्रोटोप्लाज्म शब्द किसने दिया? तो इसका आंसर हो जाएगा J.E. Purkinje. 32 देखिए, ऐसे जानवर जो अपने आहार में वनस्पति और मांस दोनों को खाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? मतलब ऐसे जानवर जो मांसाहारी और शाकाहारी दोनों हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें इंग्लिश में तो ओमनीवोरस बोलते हैं और हिंदी में सर्वाहारी। 33 देखिए, अक्टूबर 2020 तक किम जोंग उन किन देश के सुप्रीम लीडर है? तो ये नॉर्थ कोरिया के। 34 देखिए, 2019 लोकसभा चुनाव कुल कितने चरण में संपन्न हुआ था? तो 7 चरणों में संपन्न हुआ था। 35 देखिए, विसरण क्रिया डिफ्यूजन का सही उदाहरण दे, इस तरह था, तो इसका उदाहरण तो मालूम नहीं चला, यदि आपको मालूम है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिए। 36 देखिए, कंडाली फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 37, केंद्र सरकार ने कब तक भारत को मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो इसका आंसर हो जाएगा 2030 तक। 38 देखिए, Tata Institute of Fundamental Research Centre कहाँ पर है? तो ये मुंबई में स्थित है। 39 देखिए, 11वीं पंचवर्षीय योजना में जीडीपी का औसत लक्ष्य अनुमान क्या है? तो 9% आंसर हो जाएगा। 40 क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सी कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी है? तो देखिए ऑप्शन में रैम था, ये बिल्कुल सही है, ये एक प्राथमिक मेमोरी है। USB, CD, hard disk ये नहीं है। रैम और रोम दोनों होता है प्राथमिक मेमोरी। तो इस तरह ये 3 मार्च 2021 के फर्स्ट शिफ्ट के 40 क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिया। अब देखिए सेकंड शिफ्ट के सभी क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, काली मिट्टी सबसे ज़्यादा किस राज्य में पाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 1 मई 2016 को यूपी के बलिया से इसका शुरुआत हुआ था। थर्ड क्वेश्चन देखिए, G20 2019 summit का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका आयोजन हुआ था जापान के ओसाका में। और 2020 वाला होगा सऊदी अरब में, सऊदी अरब में हुआ था। 2021 में रोम इटली में होगा। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, वुड का घोषणा पत्र किससे संबंधित है? तो ये अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित है। फाइव क्वेश्चन देखिए, भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य देश कब बना था? तो 30 अक्टूबर 1945 को बना था। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन के प्रथम अफ्रीकी महासचिव कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बुट्रोस घाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंथ क्वेश्चन, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल क्या होता है? तो देखिए 6 वर्षों का होता है या 65 वर्ष की आयु तक, जो पहले हो जाए वो कार्यकाल हो जाता है, उतना ही तक होता है उनका। 8 क्वेश्चन देखिए, सुंदरवन डेल्टा किन नदियों से बनता है? तो ये गंगा और ब्रह्मपुत्र के से मिलने से बनता है। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, कार के साइड मिरर किन दर्पण से बना होता है? तो ये उत्तल दर्पण से बना होता है। 10th question देखिए, सोयाबीन उत्पादन में अग्रणीय राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। टोटल 45% यहाँ पर सोयाबीन उपजाया जाता है, का उत्पादन होता है सोयाबीन का। 11th question देखिए, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना हेतु ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था? तो ये उर्वशी, जो उर्वशी था इनकी रचना, उनके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। 12th question देखिए, मुगल शासक अकबर ने किस स्मारक का निर्माण नहीं करवाया था? तो देखिए ऑप्शन ए जो था जामा मस्जिद, ये शाहजहां ने करवाया था, अकबर ने नहीं कराया था, तो यही आंसर हो जाएगा। पूछ रहा है कि निर्माण नहीं कराया था, तो जामा मस्जिद का निर्माण नहीं कराया था, जबकि आगरा फोर्ट, फतेहपुर सिकरी, बुलंद दरवाजा, ये सभी का निर्माण अकबर ने कराया था। 13 देखिए, मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्यूजियम एस्टुबियम। 14 क्वेश्चन देखिए, पानी का अधिकतम घनत्व कितने केल्विन तापमान पर होता है? तो केल्विन में पूछा गया तो 277 केल्विन हो जाएगा। अगर सेंटीग्रेड में तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। फॉरेनहाइट में बात करते हैं तो 39.16 डिग्री हो जाएगा फॉरेनहाइट। अब देखिए 15 क्वेश्चन, 1857 की क्रांति में लखनऊ की तरफ से नेतृत्व किसने किया था? तो बेगम हजरत महल ने किया था। 16 क्वेश्चन पूछा गया था, 1 एक्साबाइट में कितने के बराबर होता है? तो ये 10 से 24 ये पेटाबाइट के बराबर होता है, यही था 10 से 24 पेटाबाइट आंसर हो जाएगा। 17 क्वेश्चन देखिए, दिसंबर 2020 तक भारतीय नेशनल फील्ड हॉकी टीम के कोच कौन रहे? तो ये ग्राहम रीड हैं। अब देखिए 18 क्वेश्चन, कौन सी महारत्न कंपनी है? तो देखिए आप सभी जानते हैं कि महारत्न कंपनियों की संख्या 10 है, और लेकिन ऑप्शन क्या था ये नहीं जानकारी मिला मुझे। 19 क्वेश्चन देखिए, भागवत गीता के प्रथम अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा चार्ल्स विल्किंस ने किया था 1785 में। 20 क्वेश्चन देखिए, ग्रेनाइट किस प्रकार का चट्टान का उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा अग्नेय चट्टान का। 21 देखिए, कौन सा एस्प्रोफाइट कवक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन में पेनिसिलिन दिया था, तो यही आंसर हो जाएगा। 22 देखिए, कौन सी नदी उत्तरी मैदान भागों के विकास के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो देखिए गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, तो ये तो उत्तरदायी है, लेकिन गोदावरी जो है ये उत्तरी मैदान भागों के विकास के लिए उत्तरदायी नहीं है। 23 देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण को केंद्रीय बजट से कब अलग कर दिया गया था? तो 1964 के बाद अलग कर दिया गया था। 24 देखिए, कोई विधेयक धन विधेयक है यह कौन तय करता है? तो ये स्पीकर ऑफ the Lok Sabha करते हैं। 25 देखिए, मथुरी लोक नृत्य किस राज्य में किया जाता है? तो तेलंगाना में किया जाता है। 26 देखिए, अर्थ आवर अर्थ आवर की शुरुआत कब हुआ था? तो ये 2007 में। 27 देखिए, भारत का पहला अस्थायी आर्कटिक अनुसंधान स्टेशन का क्या नाम है जो कि स्पिट्सबर्गेन और स्वालबार्ड नॉर्वे में स्थित है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा हिमाद्री स्टेशन है। हिमाद्री जो होता है पहला अस्थायी आर्कटिक अनुसंधान स्टेशन का नाम है। अब देखिए 28, स्वेज नहर कहाँ पर है? तो ये इजिप्ट में है। 29 देखिए, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? तो अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। 30 देखिए, 1947 से पहले 26 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता था? तो स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता था। ये सर्वप्रथम 1930 में मना था। 31 देखिए, अहमद शाह अब्दाली किस एशियाई देश से शासन करने आया था? तो अफगानिस्तान से आया था भारत। 32 देखिए, क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन में ईंधन के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लिक्विड हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है। 33 देखिए, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा कलकत्ता, अलीपोरे कलकत्ता में स्थित है। 34 देखिए, भारत का पहला पोशाक, ये तो हो गया नहीं ये हुआ। 34 देखिए, भारत का पहला पोशाक संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो गोवा में स्थित है। 35 देखिए, कंप्यूटर में किस वायरस के कारण किसी फाइल को मॉडिफाई नहीं किया जा सकता है और न ही फॉर्मेट करने पर डेटा डिलीट हो जाता है, और उसे फॉर्मेट करने पर डेटा डिलीट हो जाता है? तो देखिए उस वायरस का नाम है बूट सेक्टर वायरस। 36 देखिए, भारत में सरल बहुमत प्रणाली से चुनाव जीतने की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? तो यूनाइटेड किंगडम से ली गई है। 37 देखिए, सूर्योदय के समय जब सूर्य क्षितिज से उदय होता है तो कितने मिनट बाद सूर्य के रोशनी से हमारी परछाई दिखती है? तो कितना मिनट पूछा गया है। तो फ्रेंड्स आपको यदि इस क्वेश्चन का आंसर मालूम है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। 38 देखिए, चुंबकीय फ्लक्स का SI इकाई क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा वेबर। 39 देखिए, राज्य बीमा निगम इनमें से किसकी सहायता नहीं करता है? तो देखिए जो राज्य बीमा निगम है इनमें से किसका सहायता नहीं करता? देखिए ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, वैसे तो ऑप्शन मुझे नहीं जानकारी हो कि क्या था, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि इसका एग्जैक्ट आंसर क्या था। देखिए इस तरह हम लोग दोनों शिफ्ट का एनालिसिस देख लीजिए, आप इसका PDF भी डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल से जुड़ के। मैंने 28 दिसंबर से जो एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ है उस दिन से मैं आपको डेली इस तरह का नोट्स बनाकर आपको PDF provide करता हूं, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के एनालिसिस में, तब तक के लिए जय हिंद।